आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार आप सभी तक इस वीडियो के माध्यम से पहुंचाएँगे। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मुख्य समाचार, बड़ी खबरें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि कोई भी बड़ी खबर आप सभी से छूटे नहीं। अगर आप भी मानते हैं कि 24 में इंडिया गठबंधन जीतेगा तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, अपना समर्थन आप जरूर दर्ज करवाइए। पहली बड़ी खबर आ रही है, बीजेपी के नेता और राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय का रद्द होगा नामांकन। इस समय की अपडेट निकल के आ रही है, बुरा फंसे हैं बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव और मध्य प्रदेश विधानसभा क्षेत्र क्रमांक एक के प्रत्याशी कैलाश विजयवर्गीय की मुसीबतें अब कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। चुनावी नामांकन दाखिल करने के दौरान बीजेपी प्रत्याशी कैलाश विजयवर्गीय ने अपने ऊपर चल रहे दो प्रकरणों का उल्लेख नहीं किया है और वहीं दोस्तों अब congress उनको घेरने की तैयारी करती नजर आ रही है। यहां पर उनके खिलाफ दो ऐसे मामले हैं जो पश्चिम बंगाल में दर्ज किए गए हैं, लेकिन चुनावी हलफनामे में नामांकन दायर करते समय उन्होंने इनका उल्लेख नहीं किया है। नामांकन दाखिल करने के दौरान जो उन्होंने शपथ पत्र लगाया है उसमें उन्होंने अपने ऊपर चल रहे सिर्फ पांच मामलों का तो उल्लेख किया, लेकिन पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ के मामलों की जानकारी नहीं दी। जैसे ही यह बात सार्वजनिक हुई, congress पार्टी इसकी शिकायत लेकर चुनाव आयोग पहुंच गई और इनका नामांकन फॉर्म निरस्त करने की मांग करने लगी। अगर यहां पर कैलाश विजयवर्गीय का नामांकन रद्द होता है तो बीजेपी के लिए बहुत ही बड़ी चुनौती आ जाएगी मध्य प्रदेश में, क्योंकि बीजेपी में पहले ही घमासान मचा है और यहां पर कैलाश विजयवर्गीय पर कार्रवाई एक और यहां पर बीजेपी को झटका हो सकता है। हो गया है बड़ा खुलासा, इंडिया गठबंधन के टॉप लीडर्स को जेल में डालने की हो गई तैयारी। केजरीवाल को ईडी का समन मिलने पर हो गया है बड़ा खुलासा। आपके राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने खुलासा किया है। आम आदमी पार्टी लगातार बीजेपी पर हमलावर है। राघव चड्ढा ने कहा कि सिर्फ अरविंद केजरीवाल को यहां पर जेल में डालकर दिल्ली की सात सीटें जीतना चाहती है बीजेपी। उन्होंने कहा कि अगला नंबर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का होगा। उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन के बाद बिहार में आरजेडी के तेजस्वी यादव को अरेस्ट किया जाएगा। राघव चड्ढा ने कहा कि यह सिलसिला यहीं नहीं थमेगा, क्योंकि इसके बाद पश्चिम बंगाल में सीएम ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी की गिरफ्तारी हो सकती है। फिर केरल में भाजपा मुख्यमंत्री पिनराई विजयन को अरेस्ट करवा सकती है। उसके बाद यहाँ पर विपक्षी राज्य तमिलनाडु में स्टालिन की गिरफ्तारी और बाद में महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे और शरद पवार के दल के नेताओं की गिरफ्तारी होगी। उन्होंने कहा कि इन राज्यों में टॉप नेताओं की गिरफ्तारी कर बीजेपी लोकसभा की सीटें जीतना चाहती है।
उन्होंने कहा कि अगर राजनीतिक दलों और विपक्षी नेताओं को इस तरीके से गिरफ्तार किया गया तो इससे लोकतंत्र की नींव हिल जाएगी। उन्होंने कहा, बीजेपी को हार का डर सता रहा है, इसीलिए वह चुनावी रेस में अकेले दौड़ लगाना चाहती है। वह इंडिया गठबंधन के टॉप लीडर्स को जेल में डाल देगी। देख सकते हैं राघव चड्ढा ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खुलासा किया है। क्या दोस्तों आप लोग इस खबर से सहमत हैं या फिर नहीं? अपनी भी महत्वपूर्ण राय जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगली खबर की तरफ चलते हैं। दोस्तों, फोन हैकिंग मामले पर अब सुप्रीम कोर्ट स्वतः संज्ञान ले, बेहद गंभीर मामला है। आरजेडी ने कर दी है बड़ी मांग। राष्ट्रीय जनता दल के सांसद मनोज झा ने यहां पर विपक्षी नेताओं की कथित फोन हैकिंग के मामले में कहा कि यह बहुत ही गंभीर विषय है और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट को सीधे स्वतः संज्ञान लेकर मामले की तह तक पड़ताल करनी चाहिए। सांसद मनोज झा ने कहा कि फोन हैकिंग मामले में सरकार की ओर से संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव का दिया बयान बेहद ही कमजोर और तर्कहीन है, इसलिए अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट को इस मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए और स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम इस मामले में कानूनी सलाह ले रहे हैं जिससे कि सुप्रीम कोर्ट का रुख किया जा सके और याचिका दायर की जा सके। इसके साथ ही विपक्षी दलों ने आरोप लगाया, आखिर विपक्षी नेताओं के ही एप्पल फोन पर इस तरीके का अलर्ट मैसेज आखिर क्यों प्रदर्शित हुआ, जबकि बीजेपी का कोई नेता क्या इनमें नहीं आता है या उसके पास एप्पल का फोन नहीं है। स्पष्ट है कि सरकार द्वारा सरकार के इशारे पर ही छेड़छाड़ का प्रयास किया गया है। बेहद ही गंभीर मामला है। आरजेडी ने बड़ी मांग की है। दोस्तों, अगर आप भी सहमत हैं तो लाइक कीजिएगा वीडियो को। एक और खबर की तरफ चलते हैं। तेलंगाना में गरजे हैं राहुल गांधी, निशाने पर लिया है बीजेपी, एआईएमआईएम और बीआरएस को। जी हां दोस्तों, आपको बताते चलें, पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के चलते यहां पर राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बेहद तेज है। राहुल गांधी इस समय तेलंगाना में मौजूद हैं। राहुल गांधी ने तेलंगाना में कहा कि चुनाव बीआरएस और congress के बीच है। उन्होंने कहा कि असली सच्चाई यह है कि बीआरएस, बीजेपी और ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। विपक्ष के नेताओं के खिलाफ ईडी, सीबीआई और IT के यहाँ पर रेड चल रही है। मेरे खिलाफ 24 केस हैं, ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। राहुल गांधी ने कहा है कि हमें जनता पर पूरा विश्वास है, वह बीजेपी की असलियत जान चुके हैं और बीजेपी को सबक सिखाएंगे। राहुल गांधी ने यहाँ पर लोगों से कहा है कि एक बार आप congress की सरकार बनवाइए, कर्नाटक की तरह ही congress ने जो गारंटियों की घोषणा की है तत्काल प्रभाव से पहले ही कैबिनेट में उन्हें लागू करवाया जाएगा। राहुल गांधी ने कहा कि congress यहाँ पर काफ़ी लोकप्रिय हो रही है लगातार तेलंगाना में और इस बार तेलंगाना में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी। यह अपडेट निकल के आई दोस्तों। एक और खबर आ रही है।
31 दिसंबर को होगी शिंदे सरकार की विदाई। पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे का जोरदार हमला महाराष्ट्र सरकार को निशाने पर लिया है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ने यूबीटी और एनसीपी की याचिका पर दोस्तों यहां पर महाराष्ट्र के विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर को आदेश दिया कि वो शिवसेना के बागी विधायकों की अयोग्यता को लेकर 31 दिसंबर तक फैसला ले। वहीं दोस्तों स्पष्ट हो गया है कि 31 दिसंबर से पहले इस पर फैसला आ जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह डेडलाइन दी है विधानसभा अध्यक्ष को और उन्हें अब फैसला लेना ही होगा। लगातार यहां पर वह सुनवाई को टाल रहे थे। अब यहां पर पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा है कि 31 दिसंबर को शिंदे सरकार की विदाई हो जाएगी। 31 दिसंबर को साल 2023 खत्म होने के साथ ही महाराष्ट्र की अयोग्य शिंदे सरकार का भी आखिरी दिन होगा। गौरतलब है कि सीजेआई की अध्यक्षता वाली बेंच ने आदेश पारित करते हुए विधानसभा अध्यक्ष को यहां पर कड़ी फटकार लगाई कि 31 दिसंबर तक हम आपको मोहलत देते हैं, सुनवाई पूरी कीजिए, नहीं तो फिर मजबूरन हमें ही फैसला देना होगा। एक और खबर की तरफ चलते हैं दोस्तों। आगामी दिवाली पर नहीं होगी महंगाई, इंडिया अलायंस की सरकार 2024 में बदलेगी नीतियां, जयराम रमेश ने किया है बड़ा दावा। congress ने त्योहारी सीजन के दौरान आसमान छूती कीमतों को लेकर केंद्र की मोदी सरकार की आलोचना करते हुए कहा कि यह आखिरी दिवाली है जब लोगों को ऐसी महंगाई का सामना करना पड़ रहा है। 2024 में इंडिया गठबंधन की सरकार ऐसी नीतियों में बदलाव करेगी जिससे केवल इस समय पीएम के मित्रों को फायदा हो रहा है और देश की जनता पर महंगाई का बोझ पड़ रहा है। गौरतलब है अभी रक्षाबंधन पर ही सरकार ने दो सौ रुपये सिलेंडर की कीमतों में कटौती की थी, लेकिन दिवाली से ठीक पहले यहां पर एक सौ तीन रुपये की बढ़ोतरी की है, जिससे कि आम जनता को झटका लगा है और प्याज की कीमतें भी लगातार बढ़ रही हैं। और इस पूरे मामले पे congress पार्टी के नेता जयराम रमेश ने ये बड़ी बात कही है। आगामी दिवाली पर नहीं होगी महंगाई, इंडिया अलायंस की सरकार 2024 में बदलेगी नीतियां, जयराम रमेश ने किया है बड़ा दावा। congress ने त्योहारी सीजन के दौरान आसमान छूती कीमतों को लेकर केंद्र की मोदी सरकार की आलोचना करते हुए कहा कि यह आखिरी दिवाली है जब लोगों को ऐसी महंगाई का सामना करना पड़ रहा है। 2024 में इंडिया गठबंधन की सरकार ऐसी नीतियों में बदलाव करेगी जिससे केवल इस समय पीएम के मित्रों को फायदा हो रहा है और देश की जनता पर महंगाई का बोझ पड़ रहा है। गौरतलब है अभी रक्षाबंधन पर ही सरकार ने दो सौ रुपये सिलेंडर की कीमतों में कटौती की थी, लेकिन दिवाली से ठीक पहले यहां पर एक सौ तीन रुपये की बढ़ोतरी की है, जिससे कि आम जनता को झटका लगा है और प्याज की कीमतें भी लगातार बढ़ रही हैं। और इस पूरे मामले पे congress पार्टी के नेता जयराम रमेश ने ये बड़ी बात कही है। यहाँ पर आज की ये तमाम बेहद बड़ी खबरें और मुख्य समाचार थे जो इस वीडियो में आप सभी तक पहुंचाए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, जिससे कि बड़ी खबरें वह भी जान सकें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आज की बड़ी।